Drishti IAS के डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है सुर्खियों में स्क्रब टाइफस रोग। हाल ही में पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मथुरा में रहस्यमयी बुखार के मामले सामने आए, जिनकी पहचान स्क्रब टाइफस रोग के रूप में हुई है। Centre for disease control and prevention के मुताबिक यह बीमारी Orientia tsutsugamushi नामक जीवाणु के कारण होती है। इस बीमारी को bush typhus के नाम से भी जाना जाता है। इसका संक्रमण संक्रमित पिस्सू यानी लार्वल माइट्स के काटने से होता है। इसके अधिकांश मामले दक्षिण पूर्व एशिया, इंडोनेशिया, चीन, जापान, भारत और उत्तरी ऑस्ट्रेलिया के ग्रामीण इलाकों में देखने को मिलते हैं। स्क्रब टाइफस के लक्षण आमतौर पर काटे जाने के 10 दिनों के भीतर दिखाई देने लगते हैं। प्रमुख लक्षण हैं बुखार और ठंड लगना, सिरदर्द, शरीर और मांसपेशियों में दर्द, चकत्ते पड़ना, भ्रम से लेकर कोमा तक मानसिक परिवर्तन, बढ़े हुए लिम्फ नोड्स आदि। गंभीर बीमारी में अंग विफलता और रक्त स्राव भी हो सकता है, जो जानलेवा है। इस बीमारी से बचाव के लिए अभी तक कोई टीका उपलब्ध नहीं है। हालांकि इसके इलाज के लिए एंटीबायोटिक डॉक्सीसाइक्लिन किसी भी उम्र के व्यक्ति को दिया जा सकता है। इस रोग के बचाव व रोकथाम के लिए त्वचा और कपड़ों पर पर्यावरण संरक्षण एजेंसी यानी ईपीए द्वारा पंजीकृत कीट विकर्षक का उपयोग किया जा सकता है, जिसमें डीट या अन्य सक्रिय तत्व शामिल होते हैं। प्रिय व्यूवर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.